हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका mastering in Sicilian and Caro-Kann defence में। तो हम लोगों ने लास्ट चैप्टर में क्या देखा था, after E four C six D four D five E into D five C into D five और अभी हम लोग क्या खेलेंगे यहाँ पर सी फोर। और हम लोगों ने क्या देखा था मेन लाइन कि knight F six, knight C three, knight C six, okay. और नाइट एफ थ्री के बाद में हम लोगों ने यहाँ पर देखा था कि आफ्टर बिशप जी फोर के बाद में हमें क्या करना है। यहाँ पर सिंपली याद है आपको क्या देखा था हम लोगों ने लास्ट चैप्टर में कि सी इंटू डी फाइव मारेंगे और नाइट इंटू डी फाइव के बाद में अभी क्या करेंगे हम लोग क्वीन बी थ्री। तो लास्ट चैप्टर में हम लोगों ने जो था यहाँ पर पूरा कवर किया था कि नाइट बी सिक्स खेला तो हम लोग कैसे कंटिन्यू करेंगे, ओके। तो अभी हम लोग जो है मेन लाइन में आ, आ गए हैं। तो ये जो है हम लोगों का इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यहाँ पर ना यहाँ से अभी जो है मिडल गेम नहीं आने वाला, डायरेक्ट एंड गेम आने वाला है और यहाँ से सारे मूव जो है वो फोर्स्ड ही है जो आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। तो अब क्या होगा, आपका अपोनेंट जो है यहाँ पर बिशप इंटू एफ थ्री मारेगा। जो अच्छा प्लेयर रहेगा वो ये मारेगा। इवन मैं भी ब्लैक से खुद लाइन खेलता हूँ तो मैं भी बिशप इंटू एफ थ्री मार के ही खेलता हूँ। जैसे बिशप इंटू एफ थ्री मारा, जी इंटू एफ थ्री मारिए। अब आपका अपोनेंट क्या करेगा, यहाँ पर ई सिक्स खेलेगा, वो पॉइंट जो है सिंपली दे देगा। बिकॉज फिर से अगर यहाँ पर गए तो आप वापस जो है ट्रांसपोज हो जाओगे आफ्टर डी फाइव, ओके। तो ये हम लोगों ने देख लिया कि अगर मान लीजिए कि आफ्टर दिस अगर वो यहाँ पर जो है बी सिक्स खेलता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सिंपली वापस से डी फाइव खेल के आप जो है उसी लाइन में ट्रांसपोज हो जाओगे। नाइट डी फोर खेला तो ये सब हम लोगों ने डिटेल में जो है कवर कर दिया था, तो आप ट्रांसपोज हो जाओगे। तो अब क्या होगा, आपका अपोनेंट जो है मोस्ट प्रोबेबली वो यहाँ पर ई सिक्स खेलेगा, जो कि इंपॉर्टेंट लाइन है, ओके। कि ये इवन मैं भी खुद ही खेलता हूँ। तो जैसे ये खेला, अब हम लोगों को क्या करना है, सिंपली पॉइंट जो है मारना है, ओके। अब यहाँ से सब जो मूव है फोर्स्ड ही है। अब भाई आइडिया क्या है, भाई ये मर रहा है, ठीक है। अब वो बिशप इंटू एफ थ्री मारने का लॉजिक ये भी था कि ये सब प्रोटेक्टेड रहेगा तो नाइट इंटू डी फोर मारेगा। अब जैसे नाइट इंटू डी फोर मारा, अब आइडिया क्या है भाई सी टू, डरने की कोई जरूरत नहीं है, सारे लाइन फोर्स्ड है, आपको जस्ट मूव याद रखना है। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, बिशप बी फाइव चेक। अब बिशप बी फाइव चेक के बाद में क्या होगा कि सी टू वगैरह खेलने का टाइम नहीं मिलेगा, वो ये मारेगा, bishop into B five only move है। तो जैसे ही मारा, अब यहाँ पर याद रखिए डायरेक्ट इसे हमें नहीं मारना है, हमें क्या करना है, पहले खेलना है क्वीन सी सिक्स चेक। ये बहुत इंपॉर्टेंट चेक है जो आपको याद रखना है, बिकॉज अब उसमें किंग ई सेवन खेलना पड़ेगा और कोई मूव नहीं है, क्योंकि अगर क्वीन डी सेवन वगैरह खेलेगा तो दिक्कत क्या है, एट मर जाएगा। तो उसे फोर्स क्या करेंगे हम लोग, चेक देके किंग ई सेवन करवाएंगे, उसकी जो कैसल वगैरह है वो ब्रेक करवा देंगे और बिशप को भी जो है ब्लॉक करवा देंगे। तो जैसे ही ये खेला, अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अभी क्वीन इंटू बी फाइव हम लोग जो है मारने वाले हैं, ठीक है। अब क्या होगा कि आफ्टर दिस उसको ध्यान रखना है कि भाई अभी क्वीन जो है फटाफट एक्सचेंज हो जाएगा, क्वीन एक्सचेंज नहीं होगी तो उसका किंग बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में आएगा। उसने मुझे अलाउ कर दिया ये सब यहाँ पर चीज़ें खेलना, लाइक बिशप जी फाइव और लॉन्ग कैसल, तो ये बहुत बड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा उसके लिए। तो आपका अपोनेंट जो अच्छा प्लेयर रहेगा डेफिनेटली जो है वो क्वीन जो है यहाँ पर डी सेवन खेलेगा कि भाई क्वीन जो है एक्सचेंज करो। और ये सबसे मोस्ट प्रॉब्लम है, जितना यहाँ तक आ गया तो यहाँ क्वीन डी सेवन वगैरह उसे पता ही रहेगा। तो जैसे ही क्वीन डी सेवन खेला, अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर यहाँ पर जो है नाइट इंटू डी फाइव मार देंगे। और हो सकता है कि आप सोच रहे हो कि काम करते ना भाई उसे एंड गेम में जाना है तो वो इसे ही मार दे, बट ये मारेगा तो गलत है, बिकॉज़ जैसे अगर आप मारोगे तो बी इंटू मार के ये बिशप ए थ्री, और जैसे मैंने बताया कि अगर क्वीन रहेगी बोर्ड पे तो उसके लिए बहुत डिफिकल्ट जाएगा ये पोजीशन खेलना, और इतनी ईजी नहीं है पोजीशन उसके लिए भी खेलना, बहुत ज़्यादा टफ जाएगा ये पोजीशन खेलना, तो वो उसे जो है ध्यान रखना पड़ेगा, इतना ईजी नहीं। तो मोस्ट प्रोबेबली क्या होगा, आपका अपोनेंट जो है क्वीन डी सेवन खेलेगा, क्वीन एक्सचेंज करवाएगा। तो जैसे ही क्वीन डी सेवन खेला, अब हम लोग क्या करेंगे, नाइट इंटू डी फाइव भी मार देंगे, ठीक है। अब नाइट डी फाइव के बाद में क्या होगा, फिर से आपका अपोनेंट जो है क्वीन इंटू डी फाइव मारेगा, भाई क्वीन जो है एक्सचेंज करो, बिकॉज अगर वो यहाँ पर ई इंटू डी फाइव वगैरह मारता है तो वो क्या होगा कि आपको यहाँ पर क्वीन रखने का बोर्ड पे चांस दे रहा है। तो जैसे अगर यहाँ खेला तो हम लोग क्वीन बी फोर करके जो है बचा सकते हैं अपनी क्वीन, ओके। और अगर भाई वो क्वीन सी एट वगैरह गया तो जैसे डेफिनेटली आप क्वीन डी फोर वगैरह आ जाइए, और बोर्ड पे क्वीन रहेगी तो उसका किंग जो है प्रॉब्लम है। और जस्ट आपको bishop E three long castle है शॉर्ट कैसल करके खेलोगे तो ईजी जाएगा, क्योंकि कैसल वो नहीं कर सकता है, ठीक है। तो इसमें कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी और ये बहुत डिफिकल्ट होगा उसके लिए खेलना। तो डेफिनेटली जो है अच्छा प्लेयर रहेगा वो क्वीन इंटू डी फाइव मारेगा। जैसे ही क्वीन डी फाइव मारा, अब हम लोग क्या करेंगे, बिशप जी फाइव। ये चेक बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे यहाँ पर queen into D five directly भी मार के खेलते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि यहाँ पर बिशप जी फाइव चेक दे के खेलिए। ये एक बहुत ही अच्छी आइडिया गिरीश चुक ने निकाली थी कि यहाँ पर फोर्स क्या होगा, अब उसे एफ सिक्स खेलना पड़ेगा, जिसके कारण आ, ये जो पॉन है एफ सिक्स होने का हम लोगों को एक चीज़ का फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि आ, हम लोग आप सोच रहे हो कि भाई एफ सिक्स खेल के ये क्यों भाई अपना प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, बट इस चीज़ का एक बहुत अच्छा फ़ायदा है कि जो पॉन है डार्क स्क्वायर पे आ रहे हैं तो एंडिंग में हमें यहाँ पर ही आना है, ओके। तो जैसे ही ये खेला, अब हम लोग क्या करेंगे, क्वीन इंटू डी फाइव मारेंगे, सी इंटू डी फाइव, और अभी यहाँ पर बिशप ई थ्री आ जाइए, ओके। और अब मैं आपको यहाँ पर बोलता हूँ कि एक मिनट का आप पॉज लीजिए और अब देखिए कि ये पोजीशन क्या है। जैसे मैंने बताया ना कि एंड गेम की वेरिएशन आ जाएगी, ये पूरा देखिए मिडल गेम आया ही नहीं, बहुत सारे पीसेस एक्सचेंज हो गए और आप जो है एंड गेम तक ही आ चुके हैं, ओके। अब सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, अगर हम लोग मटेरियल वाइज काउंट करें तो इक्वल है सब कुछ, राइट, सब कुछ इक्वल है, बट अब हमारे पास में भी यहाँ पर डबल पॉन है, ये जो है हमारा ड्रॉबैक है। बट उसके बाद हमारे पास कंपेंसेशन क्या है, एक तो उसका डी फाइव पॉन वीक है, उसे हम लोग यूटिलाइज कर सकते हैं, और एक और बात है कि हमारे पास टू वर्सेज वन है। अगर यहाँ पर सारे पीसेस एक्सचेंज हो जाएंगे तो हमारे विनिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमारे पास जो है आउटसाइड पासर है, तो उसे भी यहाँ पर बहुत संभल के खेलना पड़ेगा और स्पेशली उसे डेवलपमेंट भी करनी है उसके पीसेस की, बेकिंग की और बिशप विशप की। तो आपका अपोनेंट जो अच्छा प्लेयर रहेगा वो किंग ई सिक्स खेलेगा, ठीक है भाई, इस पॉन को सपोर्ट दे देते, बिकॉज और कहीं खेलोगे तो मैं लॉन्ग कैसल करके क्या करूंगा, डेफिनेटली वापस से जो है अटैक ही करने वाला हूँ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एनीवे लॉन्ग कैसल करेंगे, ओके। अब मेरी आइडिया क्या है नेक्स्ट रुक को लाने की है, रुक की वन। तो अगर आपका अपोनेंट अच्छा रहेगा डेफिनेटली वो खेलेगा बिशप बी फाइव कि भाई रुक जो है उसे रोकते हैं और पीस डेवलप करते हैं और रुक सी एट वगैरह भी चेक वगैरह देते हैं। बट डेफिनेटली हम लोग क्या करेंगे, ए थ्री खेलेंगे, फिर इसको पूछेंगे बिशप को आप कहाँ जा रहे हो, ठीक है। अब जो अच्छा प्लेयर रहेगा वो खेलेगा रुक सी एट, ओके, because और कोई रहेगा, जैसे अगर मान लीजिए आप सोच रहे होगे चलो भाई मैं बिशप जो है यहाँ पर मेंटेन करता हूँ, बट ये अच्छा नहीं है। आप क्या करोगे, बी फोर खेलोगे, बिशप बी सिक्स आया तो रुक ई वन, फिर से वही प्रॉब्लम, ओके। और अभी क्या है, जब भी मारोगे तो मार मार के पॉन मर जाएगी। जैसे मैं सिंपल दिखा देता हूँ कि हम, हम अगर उसे मारा तो आप रुक टेक्स मारिए, चेक है। अभी इस पॉन को बचाने के लिए फोर्स यहाँ जाना पड़ेगा, रुक ई सिक्स खेल के ही पॉन मार लीजिए, फ्री में पॉन मर जाएगी, ओके। तो वो उसे ध्यान रखना पड़ेगा, इतना ईजी नहीं है उसके लिए भी खेलना। तो वो क्या करेगा, रुक सी एट चेक देगा। अभी किंग बी वन जाएंगे तो बिशप सी फाइव खेलेगा कि भाई यहाँ पर एक्सचेंज करते हैं, भाई मारेंगे तो रुक टेक्स एटलीस्ट सपोर्ट तो रहेगा ऐसे, ठीक है। बट डेफिनेटली हम लोग मारने वाले नहीं है, हम लोग रुक ई वन खेलेंगे और डिस्कवर अटैक में हम लोग जो है मारने वाले हैं। तो अब क्या करेगा आपका अपोनेंट, मारेगा। अब यहाँ पर बस याद रखिए आपको रुक टेक्स मारना है, रुक टेक्स पॉन टेक्स मत मारिए, आप सोचो डबल सीधी हो जाएगी, बट वो फाइल मत बंद कीजिए, आपके रुक एक्टिव है तो उसका फायदा उठाइए। जैसे ये खेला, अब आपका अपोनेंट क्या खेलेगा, किंग डी सिक्स खेलेगा। आप क्या कीजिए, रुक ई वन आ जाइए। अब आइडिया क्या है भाई, रुक ई सेवन वगैरह अंदर आ रहा है और ये अब खेलोगे कैसे, रुक ई सिक्स वगैरह चेक आ रहा है, ये भी ध्यान रखना पड़ेगा। मान लीजिए कि अगर आपका अपोनेंट रुक सी सेवन खेलता है, भाई रुक अंदर नहीं आने देते हैं, पर उसमें दिक्कत क्या हो जाएगी, रुक ई सिक्स चेक। और अभी अगर किंग वगैरह और कहीं जाओगे, मतलब मान लीजिए यहाँ जा रहे हो तो ये तो ईजी हो जाएगा, because जस्ट अगर यहाँ गए तो सब कुछ मार मार के आप आखिरी में पॉन जो है सारे जो है मर जाएंगे यहाँ पर, राइट। तो ये एंड गेम आपको सिर्फ कन्वर्ट करना है, ओके। और अगर वो चेक के बाद में अगर यहाँ जाता है तो ये तो और भी बड़ी प्रॉब्लम है, रुक सी वन में जो है रुक ही मर जाएगा, तो यहाँ पर ही जो है गेम फिनिश हो जाएगा। और ये जो मैं आपको प्रिपरेशन दिखा रहा हूँ, ये आगे की 25 मूव तक के मैंने पूरा दिखाया है, ओके। तो यहाँ तक के भी अगर कोई आ रहा है तो डेफिनेटली इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, मतलब बहुत दो ही रिजल्ट पॉसिबल हो गए, या तो आप जीतोगे या तो ड्रॉ ही होगा, ओके। अगर आपने अच्छा खेला तो डेफिनेटली आप हारने वाले तो नहीं हो ये पोजीशन, और अगर अच्छे से आपने खेला ये एंड गेम तो डेफिनेटली आपको जो है विनिंग भी आ जाएगी, ओके। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों हम लोगों का जो कारो-कान का था सारे लाइन्स जो थे मैंने कवर करवा दिए हैं, हम लोगों ने सिसिलियन और कारो-कान बहुत अच्छे से कवर कर लिए हैं, ओके। तो अगर आपका कोई भी डाउट है इस कोर्स से रिलेटेड सिसिलियन और कारो-कान में तो आप डेफिनेटली मुझसे जो है पूछ सकते हैं, और आप मेरा definitely E four E five वाला भी कोर्स है वो भी देख सकते हैं, ओके।